नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स आज हम यहाँ पर देखने वाले हैं BA पार्ट थर्ड के हिस्ट्री के सेकंड पेपर के mcq क्वेश्चन यहाँ पर देखने वाले हैं। जो लोग यहाँ पर पार्ट जो सेकंड पेपर है, जो लोग फर्स्ट पेपर को देखना चाहते हैं, ठीक है, फर्स्ट पेपर के mcq क्वेश्चन देखना चाहते हैं, तो वे इसकी वीडियो मैंने आपको डाल रखी है, दो पार्टों में डिवाइड कर रखा है, ठीक है, हिस्ट्री के फर्स्ट पेपर के लिए। तो फ्रेंड्स वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे रखी है लिंक उसके, वहाँ पे आके आप देख सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स जिन लोगों को PDF चाहिए, नोट्स चाहिए, तो टेलीग्राम पे जाके वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो बढ़ते हैं भी क्वेश्चनों की ओर, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपका कुछ इस प्रकार से आता है, क्वेश्चन के फटाफट आंसर देना है सभी के लिए। थोड़ा सा बड़ा करते हैं इसके लिए पहले, बिल्कुल तो बिल्कुल पहला कह रहा है यहाँ पर निम्न प्रश्नों के उत्तर दिए गए विकल्पों में से छांट कर देना है आपको उत्तर। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपका कुछ इस प्रकार से हो जाता है भाई, इसका आंसर देना है क्या रहने वाला है। यहाँ पर कह रहा है साम्राज्यवाद के उदय को प्रोत्साहन दिया, किसने दिया था ये आपको बताना है, ठीक है। साम्राज्यवाद के उदय को प्रोत्साहन किसने दिया था? पहला दे रखा है निरंकुश शासन, आर्थिक मंदी, उद्योग, यूरोप की औद्योगिक क्रांति ने। तो यहाँ पर राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? तो यहाँ पर कह रहा है साम्राज्यवाद के उदय को प्रोत्साहन दिया था, वह किसने दिया था? यूरोप की औद्योगिक क्रांति ने दिया था, ठीक है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ग रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है साम्राज्यवाद की नींव डालने वाला देश कौन है, ये आपको बताना है। पहले दे रखा है फ्रांस, इंग्लैंड, जापान या फिर पुर्तगाल। तो राइट आंसर आपका कौन सा रहने वाला है? साम्राज्यवाद की नींव डालने वाला देश कौन सा है वह आपको बताना है। तो राइट आंसर कौन हो जाएगा? साम्राज्यवाद की नींव किसने डाली थी? इंग्लैंड ने डाली थी। राइट आंसर ऑप्शन नंबर खा यहाँ पर रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड। यहाँ पर कह रहा है अंध महाद्वीप कहाँ कहा गया, किसे कहा गया, ये आपको बताना है, ठीक है। अंध महाद्वीप जो है वो किसे कहा गया था ये आपको बताना है। अफ्रीका, लंका, जापान या फिर रखा है अपना रूस। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो जो अंध महाद्वीप है वो किसे कहते थे? अफ्रीका को कहते थे। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अफ्रीका की खुली लूट में किस देश को अधिक लाभ हुआ था ये आपको बताना है। अफ्रीका की जो खुली लूट हुई थी उसमें किस देश को अधिक लाभ हुआ था, इसका आंसर देना है फ्रांस, इंग्लैंड, जर्मनी या फिर इटली। राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? इंग्लैंड हो जाएगा। इंग्लैंड को सबसे ज्यादा इसमें लाभ हुआ था। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। यहाँ पे कह रहा है नवीन साम्राज्यवाद की नीति किसने दी, ये आपको बताना है। पील या फिर पॉमर्स्टन या फिर हो जाता है तुम्हारा डिजराइली या ग्लेडस्टोन। तो कौन सा बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है, ठीक है।
तो नवीन साम्राज्यवाद की नीति किसने दी थी? ये हो जाएगा तुम्हारा डिजराइली, ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन नंबर गा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या रहने वाला है। यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कि बिस्मार्क की गृह नीति की सबसे प्रसिद्ध घटना क्या थी, ये आपको बताना है। रोमन कैथोलिक चर्च से संघर्ष करना या फिर प्रोटेस्ट प्रोटेस्टेंट चर्च से संघर्ष करना, पुराने राजवंश से संघर्ष करना, उपयुक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर अपना कौन सा रहने वाला है? बिस्मार्क के गृह नीति के सबसे प्रसिद्ध घटना कौन सी थी? वो हो जाती है ऑप्शन नंबर का, रोमन कैथोलिक चर्च से संघर्ष करना, ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन नंबर का हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन को देखना। यहाँ पे कह रहा है मई अधिनियम कब पारित हुआ था? मई अधिनियम कब पारित हुआ था, इसका भी आंसर दीजिएगा कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है। अठारह सौ तिहत्तर, सत्रह सौ तिहत्तर, अठारह सौ पचहत्तर या फिर सत्रह सौ पचहत्तर। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है आपको बताना है। तो मई अधिनियम कब पारित हुआ था? ये हुआ था अठारह सौ तिहत्तर में, राइट आंसर ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पर क्या अठारह सौ तिरासी ईस्वी में बीमारों के लिए बीमा की व्यवस्था का नियम किसने बनाया था, ये आपको बताना है, ठीक है। अठारह सौ तिरासी में बीमारों के लिए बीमा की व्यवस्था का नियम जो बनाया था वो किसने बनाया था? मैजनी, नेपोलियन थर्ड या फिर विलियम प्रथम या बिस्मार्क, कौन सा बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है? तो जो बीमारियों के लिए बीमा की व्यवस्था का नियम बनाया था वो बनाया था अपने बिस्मार्क ने, राइट आंसर ऑप्शन नंबर घा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। यहाँ पर कह रहा है स्थल के चूहे और जल के चूहे में कभी लड़ाई नहीं होती, किसने कहा है ये आपको बताना है। जो स्थल के चूहे होते हैं और जल के चूहे होते हैं उनमें कभी लड़ाई नहीं होती, यह किसने कहा था? नेपोलियन बोनापार्ट ने, बिस्मार्क ने, रूसो ने या फिर काबूर ने। तो यहाँ पर राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? तो ये किसने कहा था भाई? बिल्कुल सभी लोग फटाफट आंसर देना है इसका कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है, ठीक है। तो ये किसने कहा था कि स्थल के चूहे और जल के चूहे कभी लड़ाई नहीं करते, ये कहा था बिस्मार्क ने। ऑप्शन नंबर खा यहाँ पर बिल्कुल राइट रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टेन, कह रहा है तीन सम्राटों की मैत्री संधि किन किन देशों के सम्राटों के बीच हुई थी, ये आपको बताना है। तीन सम्राटों की मैत्री संधि किन किन देशों के सम्राटों के बीच हुई थी? जर्मनी रूस ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी इटली इंग्लैंड, पोलैंड रूस प्रसा या फिर इंग्लैंड फ्रांस तुर्की, कौन सा बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है? तो जो तीन सम्राटों की मैत्री संधि जो सम्राटों के बीच हुई थी वो हुई थी पोलैंड रूस और प्रसा, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग। आगे बढ़ते हैं, यहाँ दे रखा है द्वैध संधि कब हुई थी ये आपको बताना है। सात अक्टूबर अठारह सौ उनासी या फिर सात अक्टूबर अठारह सौ अठासी, सात अक्टूबर अठारह सौ नब्बे, सात अक्टूबर अठारह सौ तिरासी। यहाँ पर राइट आंसर कौन सा रहने वाला है?
तो यहाँ पर हो जाएगा सात अक्टूबर अठारह सौ नवासी, ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन नंबर का। नेक्स्ट बढ़ता है, यहाँ पर कह रहा है द्वैध संधि किन किन देशों के बीच हुई थी आपको बताना है। ऑस्ट्रेलिया जर्मनी, रूस जर्मनी, प्रसा जर्मनी या फिर हॉलैंड जर्मनी। तो राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? द्वैध संधि जो हुई थी वो किन किन देशों के बीच हुई थी ये आपको बताना है। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर का ऑस्ट्रेलिया और जर्मनी राइट आंसर रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन अठारह जून अठारह सौ इक्यासी में जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया और रूस के बीच कौन सी संधि हुई थी ये आपको बताना है। अठारह जून अठारह सौ इक्यासी ईस्वी को जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया और रूस के बीच कौन सी संधि हुई थी ये आपको बताना है। द्वैत संधि, बर्लिन संधि या फिर स्टीफेनो संधि या फिर हो जाता है तुम्हारा त्रिराष्ट्र संधि। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? अठारह जून अठारह जून अठारह सौ इक्यासी में जर्मनी और ऑस्ट्रेलिया और रूस के बीच जो संधि हुई थी वो हुई थी बर्लिन की संधि। राइट आंसर ऑप्शन नंबर खा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, यहाँ पर कह रहा है तुम्हारा जर्मन रूस पुनर्स्थापन पुनरावासन, सॉरी जर्मन रूस पुनरावासन संधि कब हुई थी? जर्मन और रूस के बीच जो पुनरावासन संधि हुई थी वह कब हुई थी आपको बताना है। अठारह सौ सतासी, अठारह सौ उन्नीस सौ सतासी या अठारह सौ नवासी या आपको कहता है अठारह सौ नब्बे। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? तो जर्मन और रूस की पुनरावा पुनराश्वासन की जो संधि हुई थी वो हुई थी अठारह सौ सतासी में। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का। नेक्स्ट बढ़ते हैं, यहाँ पर कह रहा है बिस्मार्क एक ऐसा बाजीगर था जो एक साथ पांच गेंदों रूस, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस, इटली, ब्रिटेन को आकाश में उछालता था। किसने कहा है ये आपको बताना है। बिस्मार्क एक ऐसा बाजीगर था जो एक एक साथ पांच गेंदों रूस, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस, इटली और ब्रिटेन को आकाश में उछालता था। ये किसने कहा है, ये कथन किसका है, ये आपको बताना है। विलियम द्वितीय का, विलियम प्रथम का, नेपोलियन प्रथम का, नेपोलियन तृतीय का। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है ये आपको बताना है। तो ये अपना हो जाएगा विलियम प्रथम का, ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन नंबर खा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन यहाँ दे रखा है तुम्हारा विलियम प्रथम की मृत्यु कब हुई थी ये आपको बताना है। विलियम प्रथम की मृत्यु कब हुई थी? नौ मार्च अठारह सौ अठासी, नौ मार्च अठारह सत्रह सौ अठासी, नौ मार्च सोलह सौ अठासी या फिर नौ मार्च अठारह सौ पचानवे। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? विलियम प्रथम की मृत्यु कब हुई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा नौ मार्च अठारह सौ अठासी, ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर अठारह सौ नब्बे ईस्वी में किस सम्राट ने बिस्मार्क से त्याग पत्र मांगा था? अठारह सौ नब्बे में किस सम्राट ने बिस्मार्क जो थे उनसे त्याग पत्र मांगा था, वह किसने मांगा था? विलियम प्रथम ने, कैसर विलियम द्वितीय ने, या फिर फ्रेडरिक तृतीय ने, या उपयुक्त तीनों ने। तो राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है ये आपको बताना है।
तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कैसर विलियम द्वितीय ने बिस्मार्क से त्यागपत्र मांगा था। ठीक, किसने? कैसर विलियम द्वितीय ने। आगे बढ़ते हैं, बिस्मार्क की मृत्यु कब हुई? 1890, अठारह सौ सत्तानवे, अठारह सौ अट्ठानवे, अठारह सौ निन्यानवे। तो बिस्मार्क जो थे उनकी मृत्यु कब हुई थी? तो राइट आंसर हो जाएगा अठारह सौ अट्ठानवे में बिस्मार्क की मृत्यु हुई थी। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ग। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर कह रहा है इंपोरियल जर्मनी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? इंपोरियल जर्मनी नामक जो बुक है, जो पुस्तक है, उसके लेखक कौन है? दांतो, वोल्टेयर, रूसो या फिर बॉन बुलो। तो यहाँ पर राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है यह आपको बताना है। तो एम्पोरियल जर्मनी जो है वो किसकी बुक है? वो हो जाती है तुम्हारी बॉन बुलो की। ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन नंबर घ। आगे बढ़ते हैं, प्रिंस किसकी प्रसिद्ध पुस्तक है? जो प्रिंस है वो किसकी पुस्तक है? रूसो की, दिंदरो की, मैकियावेली की या फिर मॉन्टेस्क्यू की। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? जो प्रिंस है वो बुक हो जाती है मैकियावेली की। किसकी? मैकियावेली की पुस्तक हो जाती है प्रिंस। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर 21 कह रहा है इटली के एकीकरण का पैगंबर किसे कहा जाता है? इटली के एकीकरण का पैगंबर जो है वो किसे कहा जाता है? बिस्मार्क को, जोसेफ मैजनी को, काबूर को या फिर गैरावॉल्डी को। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है? ठीक है, तो जो इटली का एकीकरण का पैगंबर कहा जाता है उसे कहते हैं Joseph Mazzini. Right answer option number खा हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, कह रहा है यंग इटली समिति का निर्माण किसने किया, ये आपको बताना है। यंग इटली समिति, जो यंग इटली समिति है उसका निर्माण किसने किया था, इसका आंसर देना है। कह रहा है Victor Emmanuel, Cavour, Joseph Mazzini या फिर गैरावोल्टी। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? यंग इटली समिति का निर्माण किसने किया था? यंग इटली समिति का निर्माण किसने किया था? जोसेफ मैजनी ने किया था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग। ठीक है, और जिन लोगों को भाई इसकी पीडीएफ चाहिए, जिन लोगों को इसकी पीडीएफ चाहिए, डिस्क्रिप्शन में दे रखा है लिंक, तीन से चार बुकों की आपके लिए वहां पर पीडीएफ मिल जाती है। कुछ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे द्वारा बनाए गए भी आपके mcq क्वेश्चन हो जाते हैं। जिन लोगों को भाई नोट्स चाहिए, ठीक है, जिन लोगों को नोट्स चाहिए वो भी भाई डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम पर जाके वहां पे डाउनलोड आप कर सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दे रखा है, चार्ल्स एल्बर्ट के पुत्र का क्या नाम है? चार्ल्स एल्बर्ट के पुत्र का क्या नाम है जिसके लिए चार्ल्स एल्बर्ट देश छोड़कर भाग गया था? वह कौन है? चार्ल्स एल्बर्ट के पुत्र का क्या नाम है जिसके लिए चार्ल्स एल्बर्ट देश छोड़कर भाग गया था? तो विक्टर एमेनुअल द्वितीय, गैरावोल्टी, जोसेफ मैजनी या फिर काबूर। यहाँ पर राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है?
तो चार्ल्स एल्बर्ट के पुत्र का नाम क्या था, क्या है, ठीक है, जिसके लिए चार्ल्स एल्बर्ट देश छोड़कर भाग गया था, तो उसका नाम था विक्टर एमेनुअल द्वितीय। कौन था? विक्टर एमेनुअल द्वितीय। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का। आगे देखते हैं, राजा विक्टर एमेनुअल द्वितीय ने अपना प्रधानमंत्री किसको नियुक्त किया था, ये आपको बताना है। राजा विक्टर मैनुअल द्वितीय ने, इमैनुअल द्वितीय ने अपना प्रधानमंत्री किसको नियुक्त किया था? काबूर को, मैजनी, गैरावाल्टी या बिस्मार्क? तो किसको किया था ये आपको बताना है। तो विक्टर एमेनुअल द्वितीय ने प्रधानमंत्री जो नियुक्त किया था वो किसे किया था? काबूर को नियुक्त किया था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं, काबूर प्रधानमंत्री कब बना? काबूर जो था वो प्रधानमंत्री कब बना, आपको डेट बताना है। अठारह सौ बावन, सत्रह सौ बावन, सत्रह सौ पैंसठ या फिर अठारह सौ साठ। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? काबूर प्रधानमंत्री कब बना? क्या हो जाएगा इसका? अठारह सौ बावन, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का। आगे देखते हैं, यहाँ पर काबूर का जन्म कब और कहाँ हुआ था ये आपको बताना है। काबूर का जन्म कब और कहाँ हुआ था? पिंडमांड, पिंडमांड, पिंडमांड तो सभी में दे रखा है, बस आपको डेट बताना है कि काबूर का जन्म कहाँ, कहाँ सॉरी कब हुआ था, ठीक है। कहाँ तो दे रखा है पिंडमान में, कब हुआ था ये आपको बताना है, कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है। पहला दे रखा है अठारह सौ इकतीस, अठारह सौ दस, अठारह सौ पैंतीस, अठारह सौ छत्तीस। तो काबूर का जन्म हुआ था वो कब हुआ था? अठारह सौ दस में हुआ था और कहाँ हुआ था? पिंडमांड में हुआ था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर खा हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर क्रीमिया युद्ध कब हुआ? क्रीमिया जो युद्ध हुआ था वह कब हुआ था ये आपको बताना है। अठारह सौ चौवन से छप्पन तक, पचपन से छप्पन तक, अठारह सौ चौहत्तर से छिहत्तर तक या अठारह सौ सत्तर से अठहत्तर तक। तो राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? तो जो क्रीमिया का जो युद्ध हुआ था वो अठारह सौ चौवन से अठारह सौ छप्पन तक हुआ था। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर का यहाँ पर रहने वाला है, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में बार बार रिपीटेड क्वेश्चन हो जाते हैं। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अट्ठाईस क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पर, क्रीमिया युद्ध के बाद शांति सम्मेलन कहाँ हुआ? क्रीमिया जब युद्ध हुआ था उसके बाद जो शांति सम्मेलन हुआ था वो कहाँ हुआ था यहाँ आपको बताना है। रोम, बर्लिन, वियना या फिर पेरिस में। तो कौन सा बिल्कुल राइट आंसर हमारा रहने वाला है? तो क्रीमिया युद्ध के बाद जो शांति सम्मेलन हुआ था वो कहाँ हुआ था? पेरिस में हुआ था। राइट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर घ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर प्लोम्बियर्स समझौता कब हुआ? प्लोम्बियर्स समझौता जो हुआ था वो कब हुआ था? 20 जुलाई अठारह सौ अट्ठावन में, 20 जुलाई 1850 में, 20 जुलाई 1875 में या 20 जुलाई 1855 में। तो राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? जो प्लोम्बियर्स समझौता हुआ था वह हुआ था 20 जुलाई अठारह सौ अट्ठावन में। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का हमारा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर प्लोम्बियर्स समझौता किसके मध्य हुआ? प्लोम्बियर्स समझौता किसके मध्य हुआ था? आपको पता ही है 20 जुलाई अठारह सौ अट्ठावन में यह हुआ था। अब किसके मध्य हुआ था ये आपको बताना है, ठीक है। किसके?
मैनजी नेपोलियन थर्ड के, या फिर काबूर नेपोलियन थर्ड के, या फिर गैराबोल्टी नेपोलियन थर्ड के, या फिर बिस्मार्क नेपोलियन थर्ड के। अब नेपोलियन थर्ड तो सभी में है, ठीक है, नेपोलियन थर्ड क्या है, सभी में है। अब पहला बताना है हमें कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है, ठीक है। तो जो प्लोम्बियर समझौता हुआ था वो किसके बीच हुआ था, काबूर और नेपोलियन थर्ड के बीच हुआ था। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर खा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है यहाँ पर ज्यूरियक, ज्यूरियक की संधि कब हुई थी, ये आपको बताना है। ज्यूरियक की संधि कब हुई थी, सात नवंबर अठारह सौ उनसठ में, या फिर सात नवंबर अठारह सौ उनहत्तर में, सात नवंबर अठारह सौ उनासी में, या सात नवंबर अठारह सौ उनचास में। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर हमारा रहने वाला है, ज्यूरियक की संधि कब हुई थी, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सात नवंबर अठारह सौ उनसठ में हुई थी, ऑप्शन नंबर का यहाँ पर बिल्कुल राइट रहने वाला। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर इटली के एकीकरण के इटली के एकीकरण में तलवार की उपमा किसे दी गई है, ये आपको बताना है। इटली का जो एकीकरण हुआ था उसमें तलवार की उपमा किसे दी गई है, ये आपको बताना है। गैराबाल्टी को, मैजनी को, काबूर को, या फिर हो जाए विक्टर इमेनुअल को। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर हमारा रहने वाला है। तो इटली के एकीकरण के इटली के एकीकरण में तलवार की जो उपमा दी गई है वो किसे दी गई है, काबूर को दी गई है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर गा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर रखा है मैजनी का जन्म कब और कहाँ हुआ। मैजनी का जो जन्म हुआ था वो कब और कहाँ हुआ था ये आपको बताना है। 1805 में जेनेवा, जेनेवा सभी में है, तो 1805 में, 1806 में, 1804 में, अठारह सत्रह सौ पाँच में, कौन सा बिल्कुल राइट आंसर हमारा रहने वाला है। तो जो मैजनी का जो जन्म हुआ था वो हुआ था 1805 में जेनेवा में। कहाँ हुआ था, 1805 में जेनेवा में हुआ था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं, मैजनी की मृत्यु कब हुई थी? मैजनी की मृत्यु कब हुई थी? अठारह सौ बहत्तर में, अठारह सौ तिहत्तर में, अठारह सौ चौहत्तर में, अठारह सौ पचहत्तर में। जन्म हुआ था कब? 1805 में, और मृत्यु कब हो गई थी? अठारह सौ बहत्तर में। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं, इटली के एकीकरण में कितने चरण थे? इटली के एकीकरण जो हुआ था उसमें कितने चरण हुए थे? आठ चरण, नौ चरण, चार चरण या फिर पांच चरण। तो राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? इटली का जो एकीकरण हुआ था उसमें कितने चरण थे? पांच चरण थे। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर घा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर देखा है कार्ल्सबाद के कार्ल्सबाद के आदेश कब पारित हुए थे? कार्ल्सबाद के आदेश कब पारित हुए थे ये आपको बताना है, कौन सा बिल्कुल राइट होगा, ठीक है। सन 1819, 1820, 1719, 1720, कौन सा बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है?
तो कार्ल्सबाद के आदेश कब पारित हुए थे? 1819 में पारित हुए थे कार्ल्सबाद के आदेश। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं, जब फ्रांस को जुकाम होता था तो सारा यूरोप छींकने लगता था। जब फ्रांस को जुकाम होता था तो सारा यूरोप छींकने लगता था, किसने कहा है? ये कथन जो है वो किसका है ये आपको बताना है। मेटरनिख का, रूसो का, गैरावाल्टी का, नेपोलियन का। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है? जब फ्रांस को जुकाम होता था तो सारा यूरोप छींकता था, ये कथन जो है वो हो जाता है मेटरनिख का। किसका? मेटरनिख का हो जाएगा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर स्लेस्विग स्लेस्विग होल्स्टीन की समस्या कब उत्पन्न हुई? जो हमारा स्लेस्विग था, होल्स्टीन की समस्या कब उत्पन्न हुई थी ये आपको बताना है। उसकी डेट अठारह सौ बासठ, अठारह सौ तिरसठ, अठारह सौ चौंसठ, अठारह सौ पैंसठ, ये कब हुई थी आपको बताना है। कौन सा बिल्कुल राइट होगा? तो जिन लोगों का आंसर आ चुका है ऑप्शन नंबर खा बिल्कुल राइट हो जाएगा अठारह सौ तिरसठ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है तुम्हारा कि भाषणों और बहुमत के प्रस्तावों से आज के प्रश्न नहीं सुलझ सकते, पर यह रक्त और लोहे के आधार पर ही सुलझ सकते हैं। यह कथन किसका है ये आपको बताना है। ठीक है, भाषणों और बहुमत के प्रस्तावों से आज के प्रश्न नहीं सुलझ सकते, ध्यान रखना, भाषणों से तथा बहुमतों के प्रस्तावों से आज के प्रश्न नहीं सुलझ सकते, पर यह रक्त और लोहे के आधार पर ही सुलझ सकते हैं। यह कथन किसका है ये आपको बताना है। मेटरनिख, बिस्मार्क, गैरावल्टी या फिर काबूर, कौन सा बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है? ये जो कथन है वो है बिस्मार्क का। राइट आंसर ऑप्शन नंबर खा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर गिस्टिन का समझौता, गिस्टिन का समझौता कब व किन देशों के मध्य हुआ था ये आपको बताना है। जो गिस्टिन का समझौता हुआ था वो कब और किसके मध्य हुआ था ये आपको यहाँ पर बताना है। अठारह सौ पैंसठ में जर्मनी और ऑस्ट्रेलिया, अठारह सौ पैंसठ में, अभी पैंसठ दे रखा है, जर्मनी और इटली, इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी और इंग्लैंड। कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है आपको बताना है। तो जो हमारा गस्टिन का समझौता हुआ था तो वह किसके बीच हुआ था यह आपको यहाँ पर बताना था। कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर का, अठारह सौ पैंसठ में जर्मनी और ऑस्ट्रेलिया के बीच हुआ था गस्टिन का समझौता। आगे बढ़ते हैं, विलियम प्रथम को जर्मनी का सम्राट कब घोषित किया गया? विलियम प्रथम को जर्मनी का जो सम्राट घोषित किया गया था वह कब घोषित किया गया था ये आपको बताना है। अठारह जनवरी अठारह सौ सत्तर में, अठारह जनवरी अठारह सौ इकहत्तर में, अठारह जनवरी अठारह सौ साठ में या अठारह जनवरी अठारह सौ इकसठ में, कौन सा बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है। ठीक है, तो विलियम प्रथम को जर्मनी का सम्राट जो घोषित किया गया था वो किया गया था 18 जनवरी 1871 में। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर खा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पर 42, ये राइन परिसंघ का निर्माण किसने किया? राइन परिसंघ का निर्माण किसने किया था ये आपको बताना है। नेपोलियन ने, बिस्मार्क ने, गैरावल्टी ने या फिर काबूर ने। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? राइन परिसंधि का निर्माण किया था नेपोलियन ने। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर संविधान को कागज का टुकड़ा किसने कहा? जो संविधान है उसको कागज का टुकड़ा किसने कहा था ये आपको बताना है। काबूर ने, मैजनी ने, बिस्मार्क ने, नेपोलियन ने। संविधान को कागज का टुकड़ा जो कहा था वो कहा था बिस्मार्क ने। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर गा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं 44 कह रहा है यहाँ पर प्राग की संधि कब हुई? प्राग की संधि जो हुई थी वो कब हुई थी? 23 अगस्त 1865, 23 अगस्त 1866, 23 अगस्त अठारह सौ सड़सठ छियासठ और 23 अगस्त छिहत्तर अठारह सौ छियासी। कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा प्राग की संधि हुई थी 23 अगस्त 1866 में। राइट आंसर ऑप्शन नंबर खा हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है 45, सात सप्ताहों का युद्ध किन किन देशों के मध्य हुआ था? सात सप्ताहों का युद्ध जो हुआ था वो किन किन देशों के मध्य हुआ था ये आपको बताना है। रूस, Australia, Germany, England, Australia, Prussia और जर्मनी, इटली। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है? सात प्रसाहों का युद्ध किनके बीच हुआ था? तो यह राइट आंसर हो जाएगा सात सॉरी सात सप्ताहों का युद्ध वो हुआ था ऑस्ट्रेलिया और प्रसा के बीच हुआ था। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर कह रहा है गैस्टोइन समझौता किन किन देशों के बीच हुआ था? गैस्टोइन जो समझौता हुआ था वो किन किन देशों के बीच हुआ था? Germany, Italy, Australia, Prussia, Germany, England या फिर रूस, ऑस्ट्रेलिया। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है? तो यहाँ पर सात सप्ताहों का युद्ध किन के देशों के बीच हुआ था? ये भी ऑस्ट्रेलिया प्रसा के बीच हुआ था। और गैस्टन समझौता हुआ था ये भी ऑस्ट्रेलिया और प्रसा के बीच हुआ था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर खा। आगे बढ़ते हैं, जर्मनी के एकीकरण के समय फ्रांस का सम्राट कौन था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जर्मनी का जब एकीकरण हुआ था उसमें फ्रांस का सम्राट कौन था? विलियम प्रथम, चार्ल्स दसम, या हो जाएगा नेपोलियन थर्ड या लुई सोलहवां। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है? जब जर्मनी का एकीकरण हुआ था उसमें फ्रांस का जो सम्राट था वो नेपोलियन थर्ड था। कौन था? नेपोलियन थर्ड था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का। रूस की क्रांति कब हुई थी ये आपको बताना है। रूस की क्रांति कब हुई थी? अठारह सौ सत्रह में, अठारह सौ सॉरी उन्नीस सौ सत्रह में, अठारह सौ अठारह में या फिर उन्नीस सौ अठारह में। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है?
जो रूस की क्रांति हुई थी वो हुई थी 1817 में। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं, 49 कह रहा है 1917 की रूसी क्रांति के बाद रूस से किस वंश का अंत हुआ? 1917 की रूसी क्रांति के बाद रूस से किस वंश का अंत हो गया था, ये आपको बताना है। जो रूस की क्रांति हुई थी उसके बाद रूस से किस वंश का अंत हो गया था, वह किसका हुआ था, ये आपको बताना है। पूर्व वंश, हर्यक वंश या फिर जारशाही वंश, इनमें से इनमें से सभी। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है? जब रूस की क्रांति हुई थी 1917 में, उस समय जिस वंश का अंत हुआ था वो हुआ था जारशाही वंश का। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर गा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है रूस के इतिहास में किस शासक को जार मुक्तिदाता कहा जाता है? रूस के इतिहास में किस शासक को जार मुक्तिदाता, क्या जार मुक्तिदाता कहा जाता है, वह किसे कहा जाता है, यह आपको बताना है। निकोलस प्रथम, अलेक्जेंडर तृतीय, निकोलस द्वितीय, जार अलेक्जेंडर द्वितीय, कौन सा बिल्कुल राइट आंसर हमारा रहने वाला है? तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट होगा? रूस के इतिहास में किस शासक को जार मुक्तिदाता, क्या जार मुक्तिदाता कहा जाता था? तो वो कहा जाता था जार अलेक्जेंडर द्वितीय को। किसको? जार अलेक्जेंडर द्वितीय को कहा जाता था। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर कह रहा है जार अलेक्जेंडर द्वितीय ने उन्मुक्ति घोषणा कब की थी? जार अलेक्जेंडर द्वितीय ने उन्मुक्ति घोषणा कब की थी, ये आपको बताना है। तो पहला दे रखा है 3 मार्च 1761, 3 मार्च अठारह सौ उनहत्तर, 3 मार्च सत्रह अठारह सौ इकसठ और 3 मार्च 1970। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर हमारा रहने वाला है? जार अलेक्जेंडर द्वितीय ने उन्मुक्ति घोषणा जो की थी वो की थी 3 मार्च 1861 में। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं, 1917 ईस्वी की क्रांति के समय रूस का सम्राट कौन था? जो 1917 की क्रांति थी उस समय जो रूस का सम्राट था वो कौन था? जार निकोलस द्वितीय, जार निकोलस प्रथम, अलेक्जेंडर प्रथम, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? जब उन्नीस सौ सत्तर क्रांति हुई थी, इससे पहले मैंने क्वेश्चन देखा था, उस समय कौन था? जार निकोलस द्वितीय था। कौन था? जार निकोलस द्वितीय था रूस की क्रांति के समय। इससे पहले भी ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर 53, यहाँ पर कह रहा है बोल्शेविक, बोल्शेविक का क्या अर्थ है ये आपको बताना है। अल्पसंख्यक, बहुसंख्यक, उपरोक्त दोनों, उपयुक्त में से कोई नहीं। बोल्शेविक का अर्थ क्या होता है ये आपको बताना है, कौन सा बिल्कुल राइट होगा।
तो बोल्शेविक का अर्थ होता है बहुसंख्यक। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर खा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर रूस की क्रांति 1917 ईस्वी प्रथम बार किस तिथि में हुई थी, ये आपको बताना है। रूस की क्रांति जो 1917 में हुई थी वो प्रथम बार किस तिथि में हुई थी, ये आपको बताना है, ठीक है। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर हमारा रहने वाला है। ये तो पता है कि 1917 में हुई थी, अब आपको ये बताना है 15 मार्च में हुई थी या 7 नवंबर में हुई थी या 15 मार्च में हुई थी, 1817 में हुई थी या फिर आपके 15 जुलाई 1917 में हुई थी। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? तो जो रूस की क्रांति हुई थी 1917 में हुई थी, ये तो पता ही है, ठीक है, मगर कब हुई थी? 15 मार्च 1917 में हुई थी रूस की क्रांति प्रथम बार, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे याद कर लें, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई, सभी इंपॉर्टेंट है। जनता के सामने शांति, जमीन और रोटी के नारे किसने लगाए? जनता के सामने शांति, जमीन और रोटी के नारे किसने लगाए थे, ये आपको बताना है। लेनिन ने, हिटलर ने, निकोलस ने या फिर जैमिनी ने। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? जनता के सामने शांति, जमीन और रोटी के जो नारे लगाए थे वो किसने लगाए थे? लेनिन ने लगाए थे। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लिखिएगा 56। यहाँ पे क्या है, निक, निकोलाई लेनिन का जन्म कब हुआ? निकोलाई जो लेनिन थे उनका जन्म हुआ था वो कब हुआ था, ये आपको बताना है। 10 अप्रैल 1870 में, 10 अप्रैल 1871 में, 10 अप्रैल 1970 में, 10 अप्रैल 1971 में। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है यह आपको बताना है, ठीक है। तो जो निकोलस द्वितीय, निकोलस लेनिन जो थे उनका जन्म हुआ था वो हुआ था 10 अप्रैल 1870 में। कब? 10 अप्रैल 1870 में इनका जन्म हुआ था। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर कह रहा है रूस में, देखो 1970 की बात तो होगी, 19 में तो आएंगे नहीं क्योंकि 19 में तो देश आजाद हो गया था, लेनिन उस समय कहाँ थे, ठीक है। तो इस प्रकार से 1870 में आराम से लगा सकते हो आप। आगे बढ़ते हैं, रूस में 1917 ईस्वी में दूसरी बार कब और किसने नेतृत्व में आई हुई, ठीक है। रूस में 1917 में दूसरी बार कब और किसके नेतृत्व में हुई थी, ये आपको बताना है। 7 नवंबर 1917 ईस्वी लेनिन के में, या फिर 7 नवंबर 1917 में हिटलर में, 7 नवंबर 1917 में नेपोलियन में, 7 नवंबर 1917 में मुसोलिनी ने, किसके नेतृत्व में हुई थी ये आपको बताना है दूसरी बार, ठीक है। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है? यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा 7 नवंबर 1917 में लेनिन के समय में, लेनिन के नेतृत्व में या समय में हुई थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है 58 कि बेनिटो मुसोलिनी का जन्म कब और कहाँ हुआ? बेनिटो मुसोलिनी का जन्म कब और कहाँ हुआ था ये आपको बताना है, कौन सा बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है।
अठारह सौ तिरासी में इटली में, अठारह सौ तिरासी में जर्मनी में, अठारह सौ तिरासी में इंग्लैंड में, अठारह सौ तिरासी में रूस में। तो ये कहाँ हुई थी? जो मुसोलिनी का जन्म हुआ था वो हुआ था इटली में, तो अठारह सौ तिरासी इटली में इनका जन्म हुआ था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, इटली की जनता नामक समाचार पत्र का प्रकाशन किसने किया, ये आपको बताना है। इटली की जनता नामक एक समाचार पत्र था, वह प्रकाशन किसने किया था? जियोल्टी ने, मुसोलिनी ने, मैं, मैजिनी ने, काबूर ने। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? तो इटली की जनता जो समाचार पत्र था वो प्रकाशन किया था मुसोलिनी ने। राइट आंसर ऑप्शन नंबर खा हो जाएगा, ठीक है। और फ्रेंड्स जिन लोगों को इसकी PDF चाहिए, ठीक है, जिन लोगों को इसकी PDF चाहिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है टेलीग्राम का, वहां पर जाके आप इसे ले सकते हैं, ठीक है, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। जिन लोगों को नोट्स चाहिए, जिन लोगों को नोट्स चाहिए वो भी भाई डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, वहां पे आके आप नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, PDF यही नहीं है, बहुत सारी बना रखी है, ठीक है, यही क्वेश्चन नहीं है और भी हैं, ये तो बस फर्स्ट एक प्रकार से पढ़ा रहा हूँ मैं, यूनिट फर्स्ट सेकंड थर्ड, ठीक है। इसी प्रकार से तीन से चार बुकों की आपको दे रखी है और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बना रखे हैं जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाएंगे mcq क्वेश्चन। तो ये आपके लिए PDF बहुत ही इंपॉर्टेंट है, डाउनलोड आपको करना बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे कह रहा है लैटर्न समझौता कब हुआ? लैटर्न समझौता जो हुआ था वह कब हुआ था ये आपको बताना है। ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ उनतीस में, ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ तीस में, ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ इकतीस में, ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ बत्तीस में। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर हमारा रहने वाला है? तो जो लैटर्न समझौता हुआ था वो हुआ था ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ उनतीस में। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर किस संधि के अनुसार मुसोलिनी ने उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में रोडर्स और डॉड डॉडकेनिज द्वीप पर पुनः अधिकार प्राप्त किया था? तो वह किसने किया था और कौन सी संधि के अनुसार किया था ये आपको बताना है, ठीक है। किस संधि के अनुसार मुसोलिनी ने उन्नीस सौ तेईस में रोडस तथा डॉडकेनिज द्वीप पर पुनः अधिकार किया था, प्राप्त किया था, तो वह कौन सी संधि के अनुसार किया था ये आपको बताना है, ठीक है। पहला दे रखा है तुम्हारा टिलसिट संधि, गैस्टोइन संधि, सब्रे संधि या लोजान संधि। तो राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? रोडस और डॉड कैन डॉड कैन जो द्वीप है उस पर अधिकार किया था, किस पर? लोनाज संधि के अनुसार। किसने? मुसोलिनी ने, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है तुम्हारा टिराना की संधि उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में किन किन देशों के मध्य हुई थी? टिराना की संधि उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में किन किन देशों के बीच हुई थी आपको बताना है, सॉरी छब्बीस है, ठीक है। टिराना की संधि उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में किन किन देशों के बीच हुई थी आपको बताना है। इटली, जर्मनी, रूस, ऑस्ट्रेलिया, इटली, बोल्वेनिया, या फिर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, ठीक है। यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है?
इटली की संधि 1926 ईस्वी में हुई थी। अब ये किन किन देशों के बीच हुई थी? यार मैं भी इटली कह रहा हूँ, टिराना की संधि, सॉरी टिराना की संधि 1926 में किन किन देशों के मध्य हुई थी यह आपको बताना है, ठीक है। कौन सा बिल्कुल राइट होगा? टिराना की जो संधि हुई थी 1926 में किन के बीच हुई थी? इटली और अल्बेनिया के बीच हुई थी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर गा। आगे बढ़ते हैं, अक्टूबर 1935 ईस्वी में इटली ने किस देश पर आक्रमण किया? 1935 में इटली ने किस देश पर आक्रमण किया था ये आपको बताना है। फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया, एबिसीनिया या फिर हो जाएगा रूस। कौन सा बिल्कुल राइट होगा? तो जो अक्टूबर 1935 में इटली ने आक्रमण किया था वो किया था एबिसीनिया पर। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर गा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर अक्टूबर 1936 ईस्वी में किन किन देशों के मध्य रोम बर्लिन संधि हुई? अक्टूबर 1936 ईस्वी में किन किन देशों के मध्य रोम बर्लिन संधि हुई थी? तो किन किन के बीच हुई थी आपको बताना है। जर्मनी, रूस, इटली, हॉलैंड, प्रसा, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी और इटली। किन किन के बीच हुई थी फटाफट इसका आंसर देना है। अक्टूबर 1936 में किन किन देशों के मध्य रोम बर्लिन संधि हुई थी? तो ये हुई थी इटली और जर्मनी के बीच। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर घ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ पर कह रहा है स्पेन में गृह युद्ध कब हुआ? जो स्पेन है उसमें जो गृह युद्ध हुआ था वह कब हुआ था? भाई इसका फटाफट आंसर देना है, कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है। 1936, 1836, 1736 या फिर 1636, कौन सा बिल्कुल राइट आपका आंसर रहने वाला है, ठीक है। तो स्पेन का जो गृह युद्ध हुआ था वो हुआ था 1936 में हो जाएगा। राइट आंसर हो जाएगा अपना ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं, जर्मनी में वाइमर गणतंत्र कब लागू हुआ? जो जर्मनी है उसमें वाइमर गणतंत्र जो लागू हुआ था वह कब लागू हुआ था ये आपको बताना है। 11 अगस्त 1919, 11 अगस्त उन्नीस अठारह सौ उन्नीस, 11 अगस्त उन्नीस सौ अठारह सौ पच्चीस या 11 अगस्त 1836, कौन सा बिल्कुल राइट आंसर हमारा रहने वाला है, ठीक है। तो जर्मनी का वाइमर गणतंत्र हुआ था वह कब हुआ था? 11, है ना, बिल्कुल 11 अगस्त 1919 में हुआ था। ऑप्शन नंबर का यहाँ पर बिल्कुल राइट अपना हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 80 क्वेश्चन इसमें हम देखने वाले हैं। यहाँ पर दे रखा है जर्मनी के सदन रिचस्टॉग निम्न सदन के सदस्य कितने वर्षों के लिए निर्वाचित होते थे? जर्मनी के सदन रिचस्टॉग को है रिचस्टॉग या निम्न सदन जो था उसके सदस्य कितने वर्ष के लिए निर्वाचित होते थे ये आपको बताना है। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर हमारा रहने वाला है। इस पर ऑप्शन लगा ही रखा है तो कोई बात नहीं है। कितने? 4 वर्ष के लिए निर्वाचित होते थे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर 1923 ईस्वी में जर्मनी का विदेश मंत्री कौन था ये आपको बताना है। कब? 1923 में जर्मनी का विदेश मंत्री कौन था ये आपको बताना है। डॉक्टर स्टेसमैन या फिर डॉक्टर वोल्टेयर, डॉक्टर दिदरो या फिर हो जाता है अर्नेस्ट थालमान। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर अपना रह हो जाएगा, ठीक है।
भाई इस पे भी टिक लगा रखा है तो कोई बात नहीं है, डॉक्टर स्टेम स्टेसमैन, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का, इन पर तो ऑप्शन में ही आंसर लगा रखा है, ठीक है, कोई बात नहीं, देखते हैं कब तक है, ठीक है। जर्मनी में प्रथम साम्राज्य पवित्र रोमन साम्राज्य की स्थापना कब और किसने की थी, ये आपको बताना है। जर्मनी में प्रथम साम्राज्य पवित्र रोमन साम्राज्य की स्थापना कब और किसने की थी, तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा ये आपको बताना है। सत्रह सौ ईस्वी गलत भी हो सकता है, ठीक है। सत्रह सौ ईस्वी में कॉर्नो, अठारह सौ ईस्वी में शार्लमैन, या फिर अठारह सौ छह में कॉर्टियस, या उन्नीस सौ उनतीस में स्टेसमैन, कौन सा बिल्कुल राइट होगा? जर्मनी के प्रथम साम्राज्य पवित्र रोमन साम्राज्य की स्थापना, पवित्र रोमन साम्राज्य की स्थापना आठ सौ ईस्वी में किसने की थी? शार्लमैन ने की थी। राइट आंसर ऑप्शन नंबर खा ही रहने वाला है, मगर कुछ का ऑप्शन गलत भी आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, द्वितीय जर्मन साम्राज्य की स्थापना एवं पतन कब हुआ ये आपको बताना है। द्वितीय जर्मन साम्राज्य की स्थापना तथा उसका पतन कब हुआ ये आपको बताना है। बिल्कुल फटाफट इसका आंसर दीजिएगा कौन सा बिल्कुल राइट होगा। अठारह सौ इकहत्तर अठारह सौ उन्नीस सौ अठारह तक, या अठारह सौ पचानवे से उन्नीस सौ सैंतीस, या उन्नीस सत्रह सौ इकहत्तर से अठारह सौ अठारह, कौन सा बिल्कुल राइट होगा? द्वितीय जर्मन साम्राज्य की स्थापना जो हुई थी वो अठारह सौ इकहत्तर में हुई थी, इसका पतन जो हुआ था वो उन्नीस सौ अठारह में हुआ था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं, जर्मनी में तृतीय साम्राज्य की स्थापना कब और किसने की? जर्मनी में तृतीय साम्राज्य की स्थापना कब और किसने की ये आपको बताना है। उन्नीस सौ तीस ईस्वी में हिटलर ने, उन्नीस सौ तैंतीस में हिटलर ने, उन्नीस सौ बत्तीस में हिटलर ने, उन्नीस सौ पैंतीस में हिटलर ने। राइट आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा? जर्मनी के तृतीय साम्राज्य की स्थापना कब और किसने की, इसका आंसर आपको बताना है कौन सा बिल्कुल राइट हो जाएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर खा, उन्नीस सौ तैंतीस में हिटलर ने की थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बरसाई की संधि कब हुई? बरसाई की संधि कब हुई थी ये आपको बताना है, कौन सा बिल्कुल राइट होगा। अट्ठाईस जून उन्नीस सौ उन्नीस, अट्ठाईस जून अठारह सौ उन्नीस, अट्ठाईस जून सत्रह सौ उन्नीस, अट्ठाईस जून सोलह सौ उन्नीस, कौन सा बिल्कुल राइट आंसर हमारा रहने वाला है? तो बरसाई की जो संधि हुई थी वो हुई थी अट्ठाईस जून उन्नीस सौ उन्नीस में। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, मेरा संघर्ष किसकी आत्मकथा है? मेरा संघर्ष किसकी आत्मकथा है ये आपको बताना है। कांट की, हिंटे की, हिटलर की, बिस्मार्क की। मेरा संघर्ष जो है वो किसकी है? हिटलर की आत्मकथा है। ऑप्शन नंबर खा गा यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हमारा रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। यहाँ पे कह रहा है हिटलर के एस ए, हिटलर के एस ए सेना का सिपाही किस रंग की कमीज पहनते थे?
हिटलर के एस ए सेना के सिपाही, सॉरी के कह रहा था, के एस ए, सॉरी गलत है ये, ठीक है। हिटलर के हिटलर के एस ए सेना के सिपाही किस रंग की कमीज पहनते थे, ये आपको बताना है। भूरे रंग की, काले रंग की, लाल रंग की या फिर नीले रंग की। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर हमारा रहने वाला है, ठीक है। फटाफट भी इसका आंसर देना है, कौन सा बिल्कुल राइट होगा। तो हिटलर के जो एस ए सेना के सिपाही थे वो किसके आ, किस रंग की कमीज पहनते थे? भूरे रंग की कमीज पहनते थे। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं, एस एस के सदस्य किस रंग की कमीज पहनते थे? यहाँ पर रखा है एस ए सेना के, यहाँ देखा है एस एस, ठीक है, के सदस्य किस रंग की कमीज पहनते थे, ये इसके फॉर्म है। इसका आंसर बताना है लाल, पीला, काले या फिर हरे। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर हमारा रहने वाला है? तो ये अपना हो जाएगा काले रंग की कमीज पहनते थे। राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा तुम्हारा गा। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ पर कह रहा है पश्चिमी सभ्यता की अवनति, पश्चिमी पश्चिमी सभ्यता की अवनति प्रसिद्ध पुस्तक के लेखक कौन है? पश्चिमी सभ्यता की अवनति प्रसिद्ध पुस्तक के लेखक कौन है, ये आपको बताना है। ओसवाल्ड स्पेगलर या फिर फ्राइडेल, रैम कौर्य या फिर हिटलर। तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर हमारा रहने वाला है? पश्चिमी सभ्यता की अवनति प्रसिद्ध पुस्तक के लेखक कौन है? ये हो जाएंगे तुम्हारे ऑप्शन नंबर का बिल्कुल राइट होगा। क्या हो जाएगा? Oswald Spengler, right answer option number का रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, जर्मनी की बाइबल किस पुस्तक को कहा जाता है? मेरा संघर्ष, कानून की आत्मा या फिर ट्रेवल्स डायरी ऑफ फिलोसफर, पश्चिमी सभ्यता की अवगति। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर हमारा रहने वाला है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो जर्मनी की बाइबल जो है वो कहते थे मेरा संघर्ष के लिए। किसे? मेरा संघर्ष को जर्मनी की बाइबल इस पुस्तक को कहा जाता है, मेरा संघर्ष को कहा जाता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं, हिटलर का जन्म कब और कहाँ हुआ? हिटलर का जन्म कब और कहाँ हुआ था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका हो जाता है, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपना हो जाता है यह क्वेश्चन। तो कहाँ हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया, 20 अप्रैल अठारह सौ नवासी में, या फिर 20 अप्रैल अठारह सौ नवासी सबने देखा है तो ठीक है। तो यहाँ पर रूस में हो जाएगा, ऑस्ट्रेलिया में, प्रसा में या फिर हॉलैंड में, ये आपको बताना है कौन सा बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का ऑस्ट्रेलिया में 20 अप्रैल अठारह सौ नवासी में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे कह रहा है नाजी सरकार की घोषणा कब की गई? नाजी सरकार की घोषणा कब की गई थी, ये आपको बताना है, ठीक है। नाजी सरकार की घोषणा कब की गई थी, फटाफट इसका आंसर दीजिएगा। 14 जुलाई 1933, 14 जुलाई 1930, 14 जुलाई 1935 या फिर 14 जुलाई 1940। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है?
नाजी सरकार की घोषणा कब की गई थी? यह की गई थी 14 जुलाई 1933 में। आगे बढ़ते हैं, हिटलर ने अपना प्रचार एवं जनमत मंत्री किसको नियुक्त किया? हिटलर ने अपना प्रचार एवं जनमत मंत्री जो नियुक्त किया गया था वह किसे नियुक्त किया गया था? डॉक्टर स्पेगलर को, या फिर फ्रेडरिक को, डॉक्टर गोबेल्स को, या फिर इनमें से कोई नहीं। किसको किया गया था ये आपको बताना है। हिटलर ने अपना प्रचार एवं जनमत मंत्री किसको नियुक्त किया था? डॉक्टर गोबेल्स को किया था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का। तो यहाँ पर हमारे 80 mcq क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। वैसे तो आपके 170 हैं जो अपने बच जाते हैं 90 क्वेश्चन, ठीक है। वो हम क्या करेंगे, पार्ट टू में देखने वाले हैं। किसमें? पार्ट पार्ट टू में देखने वाले हैं। उसके लिए हमारा पार्ट वन है, इसमें 80 mcq क्वेश्चनों को आपको दिया गया। और फ्रेंड्स बहुत सारे क्वेश्चन है, कम से कम आपके सात सौ के करीब में यह क्वेश्चन आपके हो जाते हैं, ठीक है। तो यह सारे के सारे अगर आपको mcq क्वेश्चन अगर डाउनलोड करना है तो आपको कहाँ मिलेगा भाई? टेलीग्राम का लिंक मिलेगा नीचे, वहाँ पर आपको PDF मिलने वाली है सभी की, तो वहाँ पर आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं। फर्स्ट, सेकंड और थर्ड की तीनों की आपको एक ही में मिल जाएगी, ठीक है। और जिन लोगों को इसका नोट्स चाहिए भाई, ठीक है, नोट्स चाहिए आ, किसी भी अगर B A B S C B com के सभी के अगर किसी की नोट चाहिए तो भी आप टेलीग्राम पर जाके वहाँ पे आप नोट्स ले सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत।